हेलो दोस्तों, Y Express यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज है 17 मई 2020 और अब तक का इम्पोर्टेंट Current Affairs हम देखेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं पहले Current Affairs की तरफ। पहला Current Affairs, भारतीय रेलवे ने यात्रियों को ट्रेन में यात्रा करने के लिए आरोग्य सेतु ऐप को रखना अनिवार्य कर दिया है। रेलवे के अनुसार अब यात्रियों के लिए यात्रा शुरू करने से पहले अपने मोबाइल फ़ोन में आरोग्य सेतु ऐप को डाउनलोड करना अनिवार्य हो गया है। आरोग्य सेतु भारत सरकार द्वारा लॉन्च की गई आधिकारिक कोविड नाइन्टीन ट्रैकिंग ऐप है। इसे इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन द्वारा स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के सहयोग से विकसित किया गया है। केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल हैं और रेल राज्य मंत्री अंगदी सुरेश चन्नबसप्पा हैं। चलिए नेक्स्ट Current Affairs आते हैं। नेक्स्ट है India state level disease burden initiative शीर्षक वाली लेसेंट रिपोर्ट की मुताबिक भारत में पाँच साल से कम आयु के अड़सठ परसेंट बच्चों की मौत का कारण बाल और मातृ कुपोषण है। इस रिपोर्ट में साल 2000 के बाद से भारत में बाल मृत्यु दर के जिला स्तरीय रुझानों का पहला व्यापक अनुमान है। इसमें यह भी बताया गया है कि तिरासी परसेंट नवजात की मौत जन्म के समय कम वजन के कारण हुई। हालाँकि देश भर में बाल मृत्यु दर में 2000 से साल 2017 तक सुधार हुआ है, लेकिन विभिन्न जिलों के बीच असमानताएं भी बढ़ी है। चलिए नेक्स्ट Current Affairs आते हैं। नेक्स्ट है विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यू टी ओ के प्रमुख रॉबर्ट एजवेडे ने व्यक्तिगत कारणों से अपना पद कार्यकाल समाप्त होने के एक साल पहले छोड़ने का निर्णय किया है। ब्राजील के पूर्व राजनयिक रॉबर्ट एजवेडे ने कहा कि वह 31 अगस्त को पद से हट जाएंगे। उनका कार्यकाल सात साल के लिए था, लेकिन वह एक साल पहले ही अपना पद छोड़ रहे हैं। डब्ल्यू टी ओ के महानिदेशक ऐसे समय पर पद छोड़ रहे हैं जब अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का उन पर खासा दबाव है। जिनेवा स्थित विश्व व्यापार निकाय के संस्थापक सदस्यों में भारत भी शामिल है। डब्ल्यू टी ओ को वैश्विक निर्यात और आयात के लिए नियम बनाने की जिम्मेदारी मिली हुई है। चलिए नेक्स्ट Current Affairs आते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में इटली देश ने सोशल डिस्टेंसिंग सुनिश्चित करने के लिए I feel you bracelet विकसित किया है। जिनेवा स्थित इटालियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी आई I T ने सोशल डिस्टेंसिंग के लिए I feel you एक ब्रेसलेट विकसित किया है। यह ब्रेसलेट उपयोगकर्ताओं को सोशल डिस्टेंसिंग नियमों का पालन करने में मदद करेगा। इस ब्रेसलेट को कोरोना वायरस लॉकडाउन में सुरक्षा के उपायों के रूप में विकसित किया गया है, जिनमें धीरे-धीरे छूट दी जा रही है।
यह ब्रेसलेट केवल एक रेडियो सिग्नल का उपयोग करता है, जिससे दूसरे ब्रेसलेट ने नज़दीक आने का पता चल जाता है। हालाँकि ये जीपीएस का इस्तेमाल नहीं करता, जिसके कारण उपयोगकर्ता की लोकेशन को ट्रैक नहीं किया जा सकता है। यह तभी संकेत देकर याद दिलाता है जब सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन न किया जा रहा हो। चलिए नेक्स्ट Current Affairs आते हैं। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस 15 मई को मनाया जाता है। संयुक्त परिवार के महत्व और जीवन में परिवार की जरूरत के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए हर साल 15 मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया जाता है। परिवार के महत्व को बनाए रखने के लिए साल उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र जनरल असेंबली ने हर साल परिवार दिवस मनाए जाने की घोषणा की थी। परिवारों से संबंधित मुद्दों के बारे में जागरूकता फैलाने, वैश्विक समुदाय परिवारों को जोड़ने, परिवारों को प्रभावित करने वाले आर्थिक, जनसांख्यिकी और सामाजिक प्रक्रियाओं के बारे में जानकारी देने हेतु इस खास दिवस को मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट Current Affairs आते हैं। नेक्स्ट है, ब्रिटेन की सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में भारतीय व्यापारी विजय माल्या की प्रत्यर्पण के खिलाफ दायर याचिका को खारिज कर दिया है। विजय माल्या को 14 मई 2020 को उस समय बड़ा झटका लगा जब ब्रिटेन की सर्वोच्च अदालत में प्रत्यर्पण के खिलाफ अपील की अनुमति मांगने का उसका आवेदन अस्वीकृत हो गया। अब विजय माल्या के प्रत्यर्पण की प्रक्रिया 28 दिन के अंदर पूरी करनी होगी। ब्रिटेन की गृह मंत्री प्रीति पटेल को इस पर अंतिम फैसला लेना है। ब्रिटेन के हाईकोर्ट ने भी विजय माल्या की याचिका खारिज कर दी थी। चलिए नेक्स्ट Current Affairs आते हैं। नेक्स्ट है, झारखंड की सोहराई खोवर पेंटिंग और तेलंगाना राज्य के तेलिया रुमाल को भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री द्वारा भौगोलिक संकेत, भौगोलिक संकेतक यानी जीआई टैग दिया गया। सोहराई खोवर पेंटिंग झारखंड के हजारीबाग जिले में स्थानीय एवं प्राकृतिक रूप से विभिन्न रंगों की मिट्टी का उपयोग करते हुए फसल के मौसम एवं शादी समारोह के दौरान स्थानीय आदिवासी महिलाओं द्वारा प्रचलित एक पारंपरिक एवं अनुष्ठानिक भित्ति कला है। यह पेंटिंग मुख्य रूप से हजारीबाग जिले में ही प्रचलित है। तेलिया रुमाल को सूती कपड़े में जटिल हस्तनिर्मित प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है, जिसमें तीन विशेष रंग लाल, काले व सफ़ेद में विभिन्न प्रकार के डिजाइन एवं रूपकानों को प्रदर्शित किया जाता है। चलिए नेक्स्ट Current Affairs आते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में इटली देश में किए गए एक अध्ययन में चिकित्सकों ने कोविड 19 के संपर्क में आने वाले बच्चों में कवासाकी रोग जैसे लक्षणों वाली एक असामान्य बीमारी के फैलने के बारे में जानकारी दी है।
उट, उत्तरी इटली के बेरगामो क्षेत्र में चिकित्सकों ने बच्चों में कवासाकी रोग जैसे लक्षणों वाली एक असामान्य बीमारी के मामले में तीस गुना वृद्धि देखी है। कवासाकी एक असामान्य रोग है जो मुख्यतः पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों को प्रभावित करता है। इस रोग पीड़ित व्यक्ति के शरीर में रक्त वाहिकाओं में सूजन हो जाती है। बुखार, हाथ पैरों की सूजन, होठ और गले में जलन और सूजन आदि इस बीमारी के प्रमुख लक्षण हैं। यह रोग मरीज के शरीर में हृदय को सबसे गंभीर रूप से प्रभावित करता है। चलिए नेक्स्ट Current Affairs आते हैं। नेक्स्ट है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कोविड 19 मरीजों की जांच के लिए हाल ही में कोबास अड़सठ सौ नामक परीक्षण मशीन राष्ट्र को समर्पित की। यह पहली ऐसी परीक्षण मशीन है जिसे सरकार ने कोविड 19 मरीजों के जांच के लिए खरीदा है और इसे राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र यानी एनसीडीसी में स्थापित किया गया है। कोबास अड़सठ सौ रोबोटिक्स की क्षमता वाली एक परिष्कृत मशीन है जो स्वयं कर्मियों को संक्रमित होने की आशंका को कम करती है। सरकार ने अब प्रतिदिन एक लाख परीक्षण करने की क्षमता विकसित कर ली है। एनसीडीसी अब पूर्ण रूप से स्वचालित कोबास अड़सठ सौ परीक्षण मशीन से लैस है, जो वास्तविक समय में पीसीआर परीक्षण करने में सक्षम है। चलिए नेक्स्ट Current Affairs आते हैं। नेक्स्ट है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी एएसआई के नए महानिदेशक के रूप में वी विद्यावती को नियुक्त किया गया है। आईएएस अधिकारी वी विद्यावती को 12 मई 2020 से प्रभावी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी एएसआई के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। वे उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के कर्नाटक कैडर की अधिकारी हैं। विद्यावती भारत सरकार के अतिरिक्त सचिव के पद पर कार्यरत रहेगी। उनकी नियुक्ति की पुष्टि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता वाली कैबिनेट की नियुक्ति समिति के आदेश से की गई है। तो बस दोस्तों आज इतना ही। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।